Hello friends, Kadian's kitchen में आपका स्वागत है। आज हम आपको गाजर को लंबे टाइम तक स्टोर करने का तरीका सिखाएंगे जो बहुत ही आसान है। और कई बारी ऐसा होता है हमारे पास गाजर हमें यूज़ करनी होती है किसी रेसिपी में और गाजर ख़त्म हो जाती है, तो उसके लिए आप एक ज़बरदस्त तरीका अपनाएं। गाजर को आप छील लें। मैंने 2 किलो गाजर ली है और छीलने के बाद में अच्छे से धो लें। धोने के बाद ऊपर का नीचे का हिस्सा कट कर लें और जिस भी साइज़ में आपको गाजर चाहिए उस साइज़ में आप काट लें। तो मैंने यहाँ पे लगभग 1 इंच के करीब मैंने गाजर का साइज़ लेंथ रखा है। और इसके बाद में एक कढ़ाई में पानी को आप गर्म कर लें। पानी जब गर्म हो जाएगा तब हम इन चॉप की हुई गाजरों को इसमें डाल देंगे और इसमें हमें बॉईल कर लेना है। तो हमें बिल्कुल सॉफ्ट गलाना नहीं है इसे हमें 70% कुक कर लेना है। तो 2 से 3 मिनट में गाजर आराम से इसमें बॉईल हो जाती है। तो अभी आप देख सकते हैं अभी इसमें उबाल आ चुका है। ज़्यादा हमें नहीं पकाना है, नहीं तो गाजर बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाती है और ये बिल्कुल ही फिर मैश होने लग जाएगी। तो अभी लगभग 3 मिनट हो चुके हैं और गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है और बस इस पानी को हमें निकाल देना है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे एक झारा ले लिया है और इसकी मदद से मैं गाजर को सेपरेट कर लूँगी। तो मैं इसे एक प्लेट में निकाल करके ठंडा करूँगी पहले और फिर हमें इसे फ्रीज़र में स्टोर करना है। तो इस तरीके से आप किसी भी वेजिटेबल को यूज़ कर सकते हैं। मिक्स वेज को भी आप इसी तरीके से स्टोर करके रख सकते हैं। बॉईल कर लें और फिर बाद में आप इन्हें ठंडे पानी में थोड़ी देर डिप करके रखें ताकि ये अब ओवर कुक ना हो। तो ये देखिए मैंने एक बर्तन में पानी ले लिया है और कुछ उसमें आइस क्यूब्स डाल दिए हैं और इन गाजरों को अब हम इसमें डाल देंगे और ज़रूरत पड़े तो थोड़ा सा पानी हम इसमें ऊपर से और डाल देंगे। तो ये देखिए ये अच्छे से अभी डिप हो चुकी है सभी गाजर। तो कम से कम 5 मिनट आपको रख देना है इसी तरीके से और उसके बाद में इस पानी को हमें हटा देना है। तो ये देखिए इसी तरीके से मैं झारे से गाजर को सेपरेट कर लूँगी।
तो ये बहुत ही आसान तरीका है फ्रेंड्स। कई बार हम सोचते हैं कि कोई रेसिपी में हमें गाजर की ज़रूरत पड़ती है, आलू गाजर बनाना या जो भी रेसिपी आप बनाना चाह रहे हैं और गाजर ख़त्म हो गई हो, तो आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। किसी भी पुलाव में या बहुत सारी रेसिपीज़ में हमें काम आती है गाजर, वैसे भी बहुत अच्छी होती है और इन दिनों में गाजर मिलेगी और बाद में गाजरें बिल्कुल ख़त्म हो जाने वाली है मार्केट में, तो दूसरी आपको ऑरेंज कलर वाली गाजर मिलेगी। तो इस तरीके से आप गाजर को स्टोर करके रख सकते हैं। और एक स्टोर करने के लिए आप एक इस तरीके का ज़िप लॉक बैग ले लें या फिर कोई भी एयर टाइट डब्बा हो तो उसमें भी आप डाल करके रख सकते हैं। पर ध्यान रहे गाजर एकदम ठंडी हो जानी चाहिए और फिर हम इसे डाल देंगे। तो उम्मीद है आज की जो मेरी ये ज़बरदस्त ट्रिक है आपके काम आएगी, बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। आप इस तरीके से ट्राई तो करिए और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें क्योंकि बहुत ही हेल्पफुल और बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक है। और इस तरीके से पूरी एयर हम निकालते हुए ज़िप लॉक बैग को टाइटली लॉक करके फ्रीज़र में स्टोर करके रखेंगे। तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ताकि उन्हें भी ये हेल्पफुल ट्रिक मिल पाए। और नीचे आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you for watching.